ओम गणपते नमः, ओम गणेशाय नमः। दोस्तों, फरवरी 2020 में बनने वाला एक ऐसा महान योग जो बनता है कई सौ साल के बाद। सभी ग्रह अपने अपने घर में पहुंच गए हैं और दे सकते हैं आपको मन चाही मुराद। इस समय को बेकार ना करें, मांगे दिल खोलकर, हर ग्रह देगा जो आप मांगेंगे, क्योंकि सभी देवता है खुश। तो दोस्तों, 4 फरवरी 2020 को एक ऐसा योग बनने जा रहा है जो कई सौ साल के बाद एक बार ही बनता है। क्या भगवान लेने वाले हैं अवतार? एक ऐसा योग जिसमें सभी प्लेनेट अपनी अपनी राशि में या उच्च राशि में या मित्र राशि में, ताकि एक ऐसा योग बनाए जिसमें भगवान ले अवतार, कोई ऐसा महापुरुष जो भगवान का अवतार हो और वो देशों की हद के ऊपर निकलकर दुनिया में एक नया युग लाए। दोस्तों, हिंदू मान्यता के अनुसार कल्कि भगवान का 10वां अवतार होने वाला है और यही बात Nostrademus उसने भी भविष्यवाणी की थी 21वीं शताब्दी में कोई बहुत बड़ा महापुरुष पैदा होगा जो दुनिया को एक नई दिशा देगा। Brahmkumari संस्था उनके अनुसार भी भगवान का स्वरूप पैदा होने वाला है। तो ये क्या दिन 4 फरवरी 2020 का है? क्या इस दिन कोई ऐसा पैदा होगा वो भगवान का रूप होगा और दुनिया को सही रास्ते पर लाएगा? ये सारे सितारे क्या इसलिए ऐसा खेल रच रहे हैं कि जो बच्चा उस टाइम पे पैदा हो वो दुनिया का एक महापुरुष पैदा हो? तो दोस्तों, ये कैसा समय होगा जिसके अंदर आपकी पूरी मन मुराद पूरी होगी। कुछ भी मांगेंगे मिलेगा, क्योंकि हर ग्रह खुश है, अपने घर में है। सो इस दिन को बेकार ना करें। इस दिन करें आप पाठ पूजा, भगवान की पूजा और मांगे अपनी मन चाही मुराद। दोस्तों, अपने फैमिली मेंबर्स उनको भी ये बताएं, उन लोगों को बताएं जो आपके नियर एंड डियर हैं, उनसे शेयर करें इस इंफॉर्मेशन को। दोस्तों, आपने पढ़ा होगा रामायण में कि रावण एक बहुत बड़ा विद्वान शक्तिशाली ब्राह्मण था और शिव भगत था। उसने अपनी भक्ति से पूरे संसार के अंदर अपनी पावर इतनी बढ़ा ली थी कि उसने सभी ग्रहों को कैद करके रख लिया था। फिर जब उसका मेघनाथ बेटा पैदा होने वाला था तो उसने सभी प्लैनेट्स को ऐसी जगह प्लेस किया कि उस समय जो बच्चा पैदा हो वो अजर हो, अमर हो, दुनिया का महाशक्तिशाली इंसान हो।
इस यूनिवर्स का सबसे बुद्धिमान राजा हो, ना किसी से हारे ना किसी से मरे। तो दोस्तों शनि देवता वो समझ गए और उन्होंने अपनी चाल से उसके पैदा होने में कुछ डिले कर दिया। प्लैनेट्स तो चलते रहेंगे और वो अपने स्थान से हिल गए। तभी वो दुनिया में बहुत शक्तिशाली हुआ, मगर अमर होने से बच गया और लक्ष्मण के हाथों मारा गया। रावण को जब शनि की इस चाल का पता चला तो उन्होंने गुस्से में शनिदेव की टांग तोड़ दी। सो उस समय एक ऐसा आकाशीय योग बन रहा था जो रावण ने सोचा था कि जो बच्चा इस टाइम पे पैदा होगा वो दुनिया का महाशक्तिशाली होगा, अजर होगा, अमर होगा। और अभी एक ऐसा आकाशीय योग बन रहा है, हो सकता है वो वैसा ही है या कुछ उससे अच्छा। ये इंडिकेट करता है कि सभी प्लैनेट्स अपनी ऐसी पोजीशन ले रहे हैं कि इस दिन कोई महापुरुष पैदा हो और दुनिया को कोई नई दिशा दे। ऐसा टाइम, ऐसे कॉम्बिनेशंस आपको भगवान कृष्ण और भगवान के राम के बर्थ चार्ट में भी नहीं मिलेंगे। तो जानते हैं दोस्तों क्या है ऐसा योग, क्या है इसका आधार? या कोई भ्रम है या एक रूटीन एक्टिविटी है प्लैनेट्स की जो होती रहती है। दोस्तों जब भी कोई महापुरुष पैदा होता है तो उस टाइम उसके जब पैदा होने के समय में आकाश में कुछ प्लैनेट्स के कॉम्बिनेशन ऐसे रहते हैं। तो दोस्तों ये है 4 फरवरी 2020 का 12 बजे दिन का चार्ट। जब आप देखें शनि देवता अपनी राशि मकर में, बृहस्पति देवता अपनी राशि धनु में, चंद्रमा उच्च राशि मीन में, राहु अपनी उच्च की राशि मिथुन में, केतु अपनी उच्च की राशि धनु में और बुध देवता अपने मित्र शनि देवता की राशि कुंभ में भ्रमण कर रहे हैं। सूर्य देवता मकर राशि में है जो कि कर्म स्थान की राशि है, जिसको कि सूर्य देवता एक नेचुरल सिग्निफिकेटर रहते हैं, वो उसमें शनि के साथ ट्रांजिट कर रहे हैं। दोस्तों इस समय कोई भी ग्रह वक्री नहीं है, राहु केतु के सिवा जो कि परमानेंट वक्री रहते हैं। कोई भी ग्रह एक्सेप्ट मंगल गंड मूल में नहीं है, ना ही ये गंडात का समय है। अगर आप नक्षत्र देखें तो पूरा ही भेद समझ जाएंगे। चंद्रमा अपने नक्षत्र रोहिणी में है, राहु अपने नक्षत्र आर्द्रा में है। जुपिटर और वीनस दोनों ने नक्षत्र परिवर्तन किया हुआ पूर्व आषाढ़ और पूर्व भाद्रपद का। बुध देवता राहु के षट दिशा नक्षत्र में भ्रमण कर रहे हैं। राहु बुध का मित्र है। मंगल बुध के नक्षत्र ज्येष्ठा में, जो कि ताकत और बुद्धि का योग बनाते हुए। सो दोस्तों इस दिन तकरीबन 12 बजे सभी ग्रह अपनी राशि में या उच्च की राशि या मित्र की राशि में भ्रमण कर कई महान योगों का निर्माण कर रहे हैं। ऐसा समय आता है कई सौ साल के बाद। हम जानते हैं सभी प्लैनेट्स अपने अपने ऑर्बिट में घूमते रहते हैं, उनके घूमने का समय फिक्स रहता है और उनकी आपस की पोजीशन से बनते हैं कई योग। सूर्य, बुध, शुक्र 12 महीने में अपना चक्कर पूरा करते हैं। मंगल 2 साल में तकरीबन 45 दिन अपनी मेष राशि में, 45 दिन वृश्चिक और 45 दिन अपनी उच्च राशि सिंह में रहते हैं। बृहस्पति 1 साल एक राशि में गुजारते हुए 12 साल में चक्कर पूरा करते हैं और शनि देवता 2.5 साल एक राशि में गुजार के 30 साल में चक्कर पूरा करते हैं। राहु केतु जो कि एक साइन के अंदर, एक राशि के अंदर 1.5 साल रहते हैं और 18 साल में अपने ज़ोडिएक का चक्कर पूरा करते हैं। सो दोस्तों, अगर हम बृहस्पति और शनि का ट्रांजिट देखें तो तकरीबन हमें 60 साल बाद ऐसा टाइम मिल सकता है जब दोनों अपनी अपनी राशि में ट्रांजिट कर रहे हो। और अगर हम राहु केतु को भी उसके साथ कनेक्ट करने की कोशिश करें तो कुछ समय ये आ सकता है, कुछ समय के लिए 180 साल के बाद। और अगर हम मंगल, बुध, सूर्य, चंद्र इन सबको भी देखें तो यह समय कई सौ साल में चला जाता है, हो सकता है 1000 साल में भी जाता हो। यह समय कम से कम हमारी लाइफ टाइम में दोबारा नहीं आ सकता। यह बड़ा मुश्किल समय है जब सभी प्लेनेट आपको कुछ देने के लिए तैयार है। दोस्तों, ये कई योग बना रहे हैं। 2020 में काफी योग बनेंगे क्योंकि धनु राशि में जुपिटर और जो शनि है वो मकर राशि में ट्रांजिट करेंगे, मगर बाकी प्लैनेट्स जो है वो उनकी पोजीशन मूव करती रहेगी। आपने अगर पंच Mahapurush Yoga के बारे में सुना हो, जिसमें सिर्फ एक ही ग्रह अपनी जगह पर इंसान को ऊंचाइयों पे पहुंचा सकता है, उसको आगे कवर करते हैं। यहां तो चार महापुरुष योग बन रहे हैं, लक्ष्मी योग, धन योग और कई महत्वपूर्ण योग बन रहे हैं। दोस्तों, रुचिका योग जो कि film star Aishwarya Rai, cricketer Sachin Tendulkar, Sania Mirza, इनके चार्ट में, जिसमें मंगल अपनी अपनी उच्च की राशि में इंसान को अमीर, इंटेलिजेंट और फुल ऑफ जोश एंड एनर्जी से भर देता है। ये सिर्फ एक योग उनकी लाइफ में है। दूसरा योग बनता है हमसा योग, जो कि माधुरी दीक्षित, जयललिता के चार्ट में है, जिसमें बृहस्पति जो कि ज्ञान, बुद्धि, पावर, अथॉरिटी, अध्यात्म मैरिड लाइफ के कारक हैं और जब अपनी उच्च राशि में होते हैं। और तीसरा योग बन रहा है इस समय मालवीय योग, जो कि जॉन कैनेडी, पंडित जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी इनकी कुंडली में था, जिसमें शुक्र देवता अपनी उच्च की राशि में हो तो आपको दौलत और ज्ञान से भर देते हैं। और एक और योग शशा योग, जो कि US president Jimmy Carter, Mrs Margaret Thatcher इनके चार्ट में बनता है, जिसमें शनि देवता जब अपनी राशि या उच्च राशि में होते हैं तो देते हैं आपको पावर, मैच्योरिटी, समाज सेवा, फिलोसफिकल माइंड और जीवन में कई नई ऊंचाइयां। सो दोस्तों, हमने तो इन पर्सनैलिटीज को देखा जिनके चार्ट के अंदर सिर्फ एक योग बनेगा या दो योग बनेंगे, मगर इस समय चारों महायोग, चारों पंच Mahapurush Yoga, चार योग इस पीरियड में बन रहे हैं। सो इस समय संसार में कोई सुखद घटना होने के योग बनते हैं। ऐसे आकाशीय कॉम्बिनेशन बन रहे हैं कि जैसे भगवान दुनिया में अवतार लेने के लिए आ रहे हैं, या उस समय कोई भगवान का रूप पैदा होगा जो दुनिया को नई दिशा देगा। उसके जन्म से कुछ पहले कोई ऐसी बड़ी घटना होगी जो उसके आने का अंदेशा देगी। तो दोस्तों, इस दिन, इस पीरियड में सभी ग्रह खुश हैं। आप जो मांगेंगे आपको मिलेगा। सो आप करें अपनी पाठ पूजा अपने इष्ट देवता की, समय को व्यर्थ ना करें। आपकी लाइफ में यह दोबारा समय नहीं आएगा। दोस्तों, ये महापुरुष कहां पैदा होगा, ये एक रहस्य है। जो लोग मुंडेन एस्ट्रोलॉजी के ज्ञानी हैं या वो लोग जिनके पास कुछ सिद्धियां हैं, मैं उनसे रिक्वेस्ट करूंगा वो अपना कुछ नॉलेज शेयर करें ताकि लोग उस जगह को जान सकें कि भगवान कहां पैदा होने वाले हैं। दोस्तों, ये एक ऐसे कॉम्बिनेशन भगवान राम, भगवान कृष्ण, बुद्ध महाराज, इवन यीशु मसीह के टाइम पे नहीं बने थे। और इस समय जो बच्चे पैदा होंगे वो भाग्यशाली होंगे, वो जिंदगी में नई ऊंचाइयों पर जाएंगे। उनको किसी पंडित एस्ट्रोलॉजर के पास चार्ट दिखाने की जरूरत नहीं पड़ेगी। तो दोस्तों, ये तो था एनालिसिस 4 फरवरी 2020 का, जिसका न्यूमरोलॉजिकल भी आपके पास जो मूलांक है वो 4 है और जो भाग्यांक है वो 1 बनता है। 4 2 4 ये टाइम बनता है न्यूमरोलॉजी के हिसाब से।
दोस्तों, मैं चाहता हूं कि आप लोग कुछ अपने कमेंट्स दें और जो लोग जिनको मुंडेन एस्ट्रोलॉजी का नॉलेज है वो कुछ अपना नॉलेज शेयर करें ताकि हम इसको थोड़ा सा और वर्कआउट कर सकें। अगर आपको ये लगता है कि ये जो टॉपिक है आपके लिए इंटरेस्टिंग है, आपके दोस्तों को, आपके चाहने वालों को ये इंफॉर्मेशन देखनी चाहिए, तो इस वीडियो को शेयर करें। हो सकता है इस समय पाठ पूजा करने से, ध्यान लगाने से, सभी देवताओं की पूजा करने से उनकी अपनी मन मुरादें पूरी हो जाएं। दोस्तों, ये एक बड़ा शॉर्ट टाइम स्पैन रहेगा जिसके अंदर छोटे प्लेनेट जैसे कि चंद, मून है, बुध है, शुक्र है, वो उस पोजीशन से निकल जाएंगे या उन हाउसेस से निकल जाएंगे। और ये जो योग बन रहे हैं, जहां नक्षत्र हैं, उनसे वो आउट हो जाएंगे। सो आप अपने कमेंट क्वेरी में दे सकते हैं। आपका दिन शुभ रहे। ओम गणपते नमः।